वेल हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आपका एक नई वीडियो में मेरा नाम है गौरब और आप देख रहे हैं यह अन्बॉक्स है फ्रेंट्स आज मैं करूँगा कंपेर बोट वाच एक्स्टेंट और नॉइस कलर फिड केलिबर स्मार्ट वाचिस को जैसा कि आप लोग उने मुझे काफी वोला कि इन दोनों वाचिस में कन्फुजन हो रही है थोड़े सी बाय करने लिए तो इस वीडिल में आपकी कन्फुजन दूर होने वाली है तो चलिए फ्रेंट्स बीना देरी के कंपेरिजन स्टार्ट करते हैं सबसे पहले अगर प्राइस टेक की बात करूं तो वोट वाच एक्स्टेंट अरूंड 3,000 के हमें देखने को मिलती है और नौइस कलर फिट कैलिबर हमें देखने को मिलती है बास बास तो काफी जादा डिफरेंस है वैसे प्राइस में ही बट स्टिल करते हैं कंपेर्जन श डिस्प्ले देखने को मिलता है तो डिस्प्ले तो सेम है दोनों का दोनों ही वाच इस 5 ATM वाटर रिजिस्टेंट है यानि की डेड में तक हम आराउंड आदे घंटे तक इनको पानी में रख सकते हैं बोट वाच एक्स्टेंड में 14 स्पोर्ट मोड देखने को मिलते हैं और 150 प्लस वाच वेसेज देखने को मिलते हैं हमें noise color fit caliber smartwatch में फिर से यहाँ पर noise color fit caliber smartwatch जो है वो अच्छी निकल कर आई है वाइस असिस्टेंट की बात करें तो वोट वोच एक्सेंड में हमें एलाइजा का सपोर्ट देखने को मिलता है और noise color fit caliber में कोई भी वाइस असिस्टेंट का सपोर्ट हमें देखने को नहीं मिलता सेंसर की बात करें तो stress sensor, heart rate sensor, SPO2 sensor और sleep monitoring ये सब हमें boat watch extend में देखने को मिलती है और noise color fit caliber में भी ये सब चीज़े देखने को मिलती है यानि की stress sensor, SPO2 sensor, heart rate monitor, sleep monitor एक sensor एक्सेंटर मिलता है हमें body temperature sensor का noise color fit caliber smartwatch में auto brightness में boat watch extend में auto brightness देखने को मिलती है और वहीं manual brightness देखने को मिलती है हमें noise color fit caliber smartwatch में 300 mh की battery है दोनो ही watches में और दो दो घंटे में full charge हो जाती है दोनो ही प्लस एक चीज़ बताना चाहूँगा कि जो boat watch extend है वो हमें 7 days का 7 to 10 days का backup देगी है ऐसा company claim कर रही है और up to 15 days का backup देगी noise color fit caliber smartwatch ऐसा company claim कर रही है तो यहाँ पर फिर से जो noise color fit caliber smartwatch है वो हमारे लिए पढ़िया निकल कर आई है दोनों में देखने को मिलते हैं बट हम noise color fit caliber smartwatch है उसे हम column reject भी कर सकते हैं यह एक extra feature हमें देखने को मिल रहा है noise color fit caliber smartwatch में दोनों ही bluetooth 5 के साथ आती है so pairing वागर्रा भी कोई दिक्कत नहीं उती वोट वाच एक्सेंड में हमें 4 color options देखने को मिलते हैं और 5 color options देखने को मिलते हैं हमें noise color fit caliber smartwatch में साथे साथ 20 plus traps भी हमें देखने को मिलते हैं noise color fit caliber smartwatch में तोनों ही watches iOS और Android operating system के साथ compatible हैं So all in all price tag को अगर मैं ध्यान में रखूं तो noise color fit caliber smartwatch जो है वो हमारे लिए friends जादा value for money है So guys ये तो था comparison उमीद करता हूँ और वीडियो आपको बसंद आई होगी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करके जाना और comparison की वीडियो लेकर आता रहता हूँ